हेलो एवरीवन, आज मैं आपके लिए एक और समर स्पेशल रेसिपी लेके आई हूँ जिसमें कि हम मलाई लस्सी बनाने वाले हैं जो कि सुपर रिफ्रेशिंग है और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस। तो बिना देर किए हुए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने दही लिया है जो कि लगभग डेढ़ कप के बराबर है, होममेड दही है और ये मलाई वाले दूध से बना है, इसीलिए इस दही के ऊपर भी हल्की हल्की सी मलाई जम गई है। तो इसे सबसे पहले हम एक कटोरी में अलग निकाल करके रख लेंगे जो कि लास्ट में सर्विंग के टाइम काम आएगा। और यदि आपके दही पर जो है ऊपर से इस तरीके से मलाई नहीं दिख रही है, आप मार्केट से लाए हैं, तो आप क्या करें कि जो दूध के ऊपर मलाई जमी होती है आप वो भी ले सकते हैं। घर पर जो तुरंत गर्म दूध फ्रीज़ में रखा हुआ है उसकी मलाई भी ले सकते हैं। अब दही एकदम परफेक्टली यहाँ पर ठंडा है, रेडी है। चाहे तो आप इसमें जो है आइस क्यूब डाल सकते हैं, मैंने नहीं डाला है। दो बड़े चम्मच के बराबर शक्कर डाल दी है, ये इसमें बहुत ज़रूरी है, इसी से इसमें फ्लेवर आने वाला है और कुछ भी नहीं डालना है। अब ये जो है मथनी ली है मैंने, इससे लस्सी का टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। इस तरीके से हमें इसे हल्का सा मथ लेना है। ध्यान रखें मिक्सर जार में नहीं डालना है, ज़्यादा एकदम स्मूथ नहीं करना है दही को। इस मथनी से हल्का सा तीस से चालीस सेकंड तक इस तरीके से हमें हाथों से घुमाना है, जिससे कि इसमें बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आएगा। तो यहाँ पर दही मुझे थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा है तो मैंने बिल्कुल थोड़ा सा यहाँ पर पानी डाला है, लगभग दो बड़े चम्मच के बराबर। ये आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, बस ज़्यादा भी पानी ना डालें, नहीं तो जो लस्सी का फ्लेवर है दही का वो ज़्यादा नहीं आएगा, सिर्फ मीठा मीठा फ्लेवर आएगा आपको। यहाँ पर ये एकदम परफेक्टली रेडी हो गई है हमारी लस्सी बनकर कर। चाहें तो आप इसमें जो है कुछ ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। मैंने तो इसे बिल्कुल सिंपल रखा है, जितना सिंपल रखेंगे उतना डिलीशियस लगेगा, जैसे कि मार्केट में मिलता है ना उस तरीके से। ऊपर से जो मलाई हमने निकाल करके रखी हुई थी वो यहाँ पर मैंने डाल दी है और ये एकदम परफेक्टली बन करके रेडी हो गया है। और समर स्पेशल कई सारी रेसिपीज़ मैं चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, आपने यदि अभी तक नहीं देखी है तो प्लीज़ चैनल पर जा कर के देखिएगा, आपको सारी वीडियो बहुत पसंद आएगी। जल्दी मिलते हैं Cook with Manu पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक आप इस रेसिपी को ट्राई कीजिए जो कि सुपर या मैं एक बार यदि आपने इसे समर में बना कर ट्राई कर लिया तो आप दोबारा बनाएंगे, बार-बार बनाएंगे और आपके फैमिली मेम्बर भी इसे बहुत पसंद करेंगे। Thank you.